आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं कि आप लोग अगर होटल लेना चाहते हो bangkok में तो आप लोगों को कहाँ लेना चाहिए जिससे कि आपका सारा जो लोकल ट्रांसपोर्टेशन हो उसमें सबसे कम से कम खर्च आए। तो चलिए एक एक करके सारी चीज़ों को हम बताते हैं आज के इस वीडियो में। सबसे पहला चीज़, आपके पास दो ऑप्शन है जहाँ पे कि आपको होटल लेनी चाहिए। पहला है nana plaza और दूसरा है खाओसान रोड। अब यहाँ पे हमारी सजेशन जो रहेगी वो रहेगी कि आप लोग nana plaza के पास होटल लो। उसका रीज़न जो है वो ये है कि वहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा BTS, जबकि वहाँ पे बोला जाता है मेट्रो। तो जैसे ही आप वहाँ पे होटल लेते हो, आप होटल वहाँ पे भी बहुत सारे बड़ा एरिया है तो वहाँ पे भी मैं बताऊँगा आपको कहाँ पे लेना है। लेकिन सबसे पहला एडवांटेज आपको जो मिलने वाला है वो मिलने वाला है कि आपको वहाँ पे मेट्रो बहुत आसानी से मिल जाएगा। मेट्रो के अलावा आपको वहाँ पे बस भी बहुत आसानी से मिल जाएगी और ग्रैब तो हर जगह पे मिल जाता है, तो उसका कोई दिक्कत होने ही नहीं वाला है। लेकिन आपको अगर मेट्रो मिल जाता है तो आपका बहुत ज़्यादा ही कॉस्ट जो है वो सेव होने वाला है। तो ये हो गया रीज़न कि हमें nana plaza में क्यों लेना है। अगर आप खाओसान रोड लेते हो तो खाओसान रोड में आपको कोई भी मेट्रो की सुविधा नहीं मिलेगी। जो भी चीज़ें करनी होगी वो आपको ग्रैब या बोल्ट के थ्रू करनी होगी। अगर आप ग्रैब और बोल्ट में भी सोच रहे हो तो आप बोल्ट ज़्यादा एक यूज करना, क्योंकि बोल्ट में जो है वो प्राइस लगभग 50% सस्ता आता है। अगर वहाँ पे 400 दिखा रहा है भात तो यहाँ पे 200 भात के अराउंड दिखाता है। तो ये तो हो गया कि आपको होटल कौन सी जगह पे लेने से क्या फ़ायदा होगा। अब खाओसान रोड में जो है बहुत ज़्यादा ही नाइट लाइफ होती है और nana plaza में भी बहुत ज़्यादा ही नाइट लाइफ होती है, तो दोनों जगह पे आपको नाइट लाइफ में कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप nana plaza में होटल लेते हो तो वहाँ से आप रात को खाओसान रोड में भी जा सकते हो, जो कि आपको 100 से 150 भात टैक्सी वाला लेगा। nana plaza में ज़्यादा बड़ा एडल्ट लाइफ, एक एडल्ट प्लेग्राउंड है, तो अगर आप एडल्ट जा रहे हो तो भी वहाँ पे बहुत अच्छे से इंजॉय कर सकते हो। मतलब कि वहाँ पे सारी लड़कियाँ जो होती है वो मोस्टली सब बिकनी में दिखेगी, बिकनी से भी छोटे-छोटे कपड़े में दिखेंगे। तो जिनको भी एडल्ट एक्टिविटी करनी है उनके लिए भी nana plaza बेस्ट होने वाला है। अब देखिए, आप nana plaza तो प्लान कर लिए कि हमें nana plaza में होटल लेना है, लेकिन nana plaza में भी एरिया बहुत बड़ा है, तो आपको जो है होटल जो लेना है वो nana plaza के आसपास का जो होटल का डिस्टेंस होना चाहिए वो within seven to eight hundred metre होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे जो है आपको आधे किलोमीटर के लिए भी टुक-टुक वाले भी 50 भात 100 भात मांगते हैं। तो इसलिए मेरा सजेशन होगा कि आप जो है nana plaza के बिल्कुल वहीं पास में ले लो। जैसे हमारे होटल की बात करें तो हमने जो है नाना होटल लिया था। नाना होटल जो है nana plaza के पास में ही है, मतलब 100 मीटर भी नहीं मानो, nana plaza के अपोजिट में ही नाना होटल था।
यहाँ पे बस एक डिसएडवांटेज था कि इसका कॉस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा था, थ्री थाउजेंड रुपीज़ पर पर्सन था। लेकिन एक चीज़ है कि यहाँ पे जो है आप अगर बाहर से लड़की लेके आते हो तो वो लेके आ सकते हो, क्योंकि हम जब होटल में रुके थे तो हम देख रहे थे कि बहुत सारे लोग जो हैं बाहर से लड़की लेके आ रहे थे। लेकिन यही है कि इसका कॉस्ट जो है वो थ्री थाउजेंड रुपीज़ पर नाइट पड़ने वाला है। यहाँ से क्या हो रहा था कि हमें मेट्रो जाना है तो बस 200 से 300 मीटर चलना था और हम मेट्रो पे पहुँच जा रहे थे, और मेट्रो से हमें फिर जहाँ पे भी जाना था वहाँ पे हम सस्ते में घूम ले रहे थे। तो ये एक फ़ायदा होगा। दूसरा फ़ायदा होगा कि अगर आप सफारी वर्ल्ड करने जा रहे हो तो सफारी वर्ल्ड का जो क्लुक वाला बस जो होता है वो बस भी है, ये nana plaza से डेढ़ किलोमीटर दूर एक सेंट्रल वर्ल्ड मॉल है, उसी मॉल से चलता है। तो अगर आप खाओसान रोड में लेते हो तो आपको खाओसान रोड से पहले आना पड़ेगा सेंट्रल वर्ल्ड मॉल, जो कि वहाँ पे आपका एक्स्ट्रा खर्चा हो सकता है। तो इसलिए हमारी सजेशन होगी कि आप nana plaza में ही होटल ले लो, मतलब nana plaza के पास में ही होटल ले लो। और खाने के ऑप्शंस भी आपको इंडियंस थोड़े ही मिलेंगे, बहुत bangkok में बहुत ज़्यादा इंडियन ऑप्शन रेस्टोरेंट नहीं मिलते हैं। लेकिन हम जहाँ पे रुके थे वहाँ पे हमें तीन इंडियन रेस्टोरेंट दिखे थे, उसका भी मैं अगर कुछ वीडियो क्लिप होगा तो वो मैं आपको यहाँ पे लगा दूंगा। तो आपको सर्च करना है सुखुम्बित फोर या फिर नाना जो है, नाना मेट्रो स्टेशन का नाम भी है, तो नाना मेट्रो स्टेशन के पास आप सर्च कर सकते हो, आपको बहुत सारे होटल मिलेंगे। और वहाँ पे अगर आप होटल बुक कर रहे हो तो एक चीज़ आप देख लेना कि अगर उस वहाँ पे लिखा हो एस एच ए प्लस, ठीक है, तो ये एक अच्छे होटल की निशानी है कि जहाँ पे भी जिनको भी सौ सर्टिफाइड मिला है, एस एच ए सर्टिफाइड मिला है, वो होटल जनरली आपको अच्छे देखने को मिलेंगे। तो आप पंद्रह सौ से लेके तीन हज़ार रुपये के बीच में कोई सा भी होटल बुक कर सकते हो। और थोड़ा सा अगर चीपर होटल बुक करोगे तो आपको जो है nana plaza से थोड़ा आधा किलोमीटर या एक किलोमीटर दूर अंदर की ओर मिलने वाला है। बस यही डिफरेंस होने वाला है। बाकी जो है आप लोग अच्छे से एंजॉय कर सकते हो nana plaza में। अगर एडल्ट लाइफ के लिए जा रहे हो या फिर फैमिली के साथ जा रहे हो, दोनों लोगों को ही मज़ा आने वाला है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं और आप लोगों को आइडिया लग गया होगा कि कहाँ पे होटल बुक करें। और अगर कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछो, वहाँ पे हम आपको डिफरेंट डिफरेंट होटल्स भी बता सकते हैं जो हमने वहाँ पे देखे थे। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।